जैने दोस्तों मैं आपका दोस्त रादेशा भाउसर मोस्ट एक्सपेंसिव अगर साड़ी है सिल्क है इसका कलर भी लूज है तो हम इसे पेटर रॉश करना पसंद करते हैं यह न इसमें मेटल भी है और सिल्क भी है अगर नॉर्मल वाश करता हूं न बहुत ज्यादा श्रिं है कि स्वेटिंग की वज़े से वह कलर के सरकल सरकल थुड़े बहुत बने इसमें तो हमें फिल्कुल भी डैमेश फ्री से ड्राइग लिनिंग करना है तो इसको करेंगे पेटर रॉश पेटर रॉश से होगा यह कि 100% श्रिंग फ्री साड़ी रहेगी नॉर्मल स्टीम आयर यहां पर यह इसके उपर स्टोन भी है और स्टोन से ज्यादा इंपोर्टन है यह कपड़ा जो बहुत ज्यादा महंगा है कभी भी केमिकल अगर आपको ट्राय करना है हम मैं कहता हूं कि यूज कीजिए आप तो इसको कभी भी बॉर्डर पे यूज करके देखिए उसके बाद में ही आप केमिकल को में स्टेंड पे या पूरे कपड़े पे यूज करिए दोस्तों कि यह हमने यूज किया है एक लिटर साड़ी फॉल में भी थोड़ी बहुत गंधी है खराब है तो उसको भी हम इसे ब्रश करना है इस तरह से पहले तो पूरा इंटियो साड़ी में मिला लेते हैं मिला इंटियो साड़ी में थाखवा ओॉल में पॉल में मतला है ओॉल में ठी तरह से क्वेड़ी में दोप्षावा ओॉल में दोस्तों एक निटर तो मैंने यूज़ किया बट थोड़ा सा और कम पड़ेगा तो मेरे पास ये पहले से पड़ा है ये भी दो सो मचा से मिलके आसपास होगा ये तो इसे भी यूज़ कर लेते हैं अभी सबसे में जो काम है ना यहां पर लगी है डर्ड तो यह नॉर्मली जाती नहीं है बट इसे हम स्क्रब करेंगे कर दो बट नहीं है झाल झाल तो यह रही साड़ी जो हमने अच्छे से पेट्रल वाश की है और इसको मैंने कम से कम 4-5 मिनिट तक हाइडरेक्टर में गुमाया है इससे होगा यह इससे जितना भी एक्स्ट्रेक्ट होने वाला यम्टियो है और इसको मैं भी धूप में सुकाऊंगा और जल से जल इसमेल चला जाएगा और मैंने सिर्फ सिल्क में ही रिकमेंड किया है एम्टियो ब्लेधर कोट में मैं यूज नहीं करता हूँ तो बस यही है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में और इस तरह कि अगर कलर लूज और सिल्क जरी की साड़ी है तो पेटर रौश करना अनिवार्या है इस साड़ी के मैंने 400 रुपे चार्ज किये हैं जैहिं वंदे म यूश्फूल होंगे तो उसकी ऑनलाइन पाइलिंग हमेशा में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ तो जाके आप बाए कर सकते हैं चेक कर सकते हैं और बाए कर सकते हैं जैहिंत वंदे मातर जैस्त्री राम धन्यावाद दोस्तों